हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल HSE study guide में। आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं टीबीटी टॉपिक manual handling के बारे में। इसमें हम सबसे पहले देखने वाले हैं कि manual handling होता क्या है, फिर उसके बाद हम जानेंगे कि manual handling में कौन से फैक्टर्स होते हैं, और फिर उसके बाद हम जानेंगे कि manual handling के वक्त कौन सी चीज़ें हमें नहीं करनी है और कौन सी जो चीज़ें हैं वो हमें हमेशा फॉलो करनी है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले जानते हैं कि manual handling होता क्या है। Manual handling मतलब किसी भी लोड को ट्रांसपोर्ट करना या फिर सपोर्ट करना बाय यूजिंग हैंड या फिर बॉडी के फोर्स के ज़रिए। अब इस manual handling में आता है किसी भी लोड को लिफ्ट करना या फिर उसी लोड को फिर डाउन करना या फिर किसी लोड को पुश करना या फिर पुल करना या फिर एक जगह से दूसरी जगह कैरी करना या फिर उस लोड को मूव करना। तो ये सारी एक्टिविटी manual handling में आती है। अब ये जो लोड है वो कुछ भी हो सकता है, जैसे कि ऑब्जेक्ट भी हो सकता है, पर्सन्स हो सकता है या फिर मटेरियल हो सकता है। चलिए अब जानते हैं कि manual handling के क्या फैक्टर्स हैं। तो manual handling के टोटल चार फैक्टर्स होते हैं। पहला होता है लोड, जिसमें जो लोड है उसकी कैटेगरीज होती है, जैसे कि वो जो लोड है वो हेवी हो सकता है, बल्कि हो सकता है, या फिर वो पकड़ने में जो है वो डिफ़िकल्ट हो सकता है, अनस्टेबल हो सकता है, या फिर हार्मफुल भी हो सकता है। एग्जाम्पल जैसे कि शार्प लोड हो या फिर हॉट लोड हो या फिर टू लार्ज है। फिर उसके बाद सेकंड फैक्टर आता है, वो है इंडिविजुअल। अब इंडिविजुअल में क्या है, वो डिपेंड करता है जेंडर के ऊपर, यानी कि वो मेल है या फिर फीमेल है। तो उसमें उसका एक्सपीरियंस भी देखा जाता है, उसका ट्रेनिंग देखा जाता है और उसको उसके बारे में कितना नॉलेज है वो भी चीज़ उसमें काउंट होती है। फिर उसमें थर्ड फैक्टर आता है, वो है टास्क। फिर इसमें क्या होता है कि जो भी आप टास्क कर रहे हो वो रिपीटेटिव मूवमेंट है क्या आपकी, वो देखी जाती है, उसका वर्टिकल डिस्टेंस कितना है वो भी देखा जाता है। फिर उस लोड को ट्विस्ट करने की ज़रूरत है क्या जब भी आप काम कर रहे हो, तो ये सारी चीज़ें इसमें देखी जाती हैं। और फिर उसके बाद लास्ट फैक्टर आता है, वो है इन्वायरमेंट। इसमें देखा जाता है कि स्पेस कितनी अवेलेबल है, उसमें प्रॉपर लाइट अवेलेबल है क्या, टेम्परेचर कितना है, स्लिप्स और ट्रिप्स जो है वो अपॉर्चुनिटीज़ हो सकती है क्या वहाँ पर, तो ये सारी कंडीशंस इसमें चेक की जाती है। तो ये जो चार पॉइंट्स है यही manual handling के फैक्टर्स है। आपको और एक बात यहाँ पर ध्यान में रखनी है कि जिस वर्क प्लेस में आपको manual handling का काम करना है तो वहाँ पर अगर आपने किसी भी मटेरियल को प्रॉपरली manual handling अगर नहीं किया तो उसकी वजह से सीरियस इंटरनल और एक्सटर्नल इंजरीज हो सकती है। तो चलिए अब जानते हैं कि manual handling के दौरान हमने क्या चीज़ें नहीं करना चाहिए। तो सबसे पहला पॉइंट है कि जो हेवी लोड है उसको गलत तरीके से लिफ्ट करना, वो हमने वहाँ पर ट्राई नहीं करना चाहिए। फिर उसके बाद है कि जो भी मटेरियल को आपको manual handling करना है तो उसके रिगार्डिंग जो भी पीपीज़ है वो अगर आपने प्रॉपर अगर नहीं पहने हैं, यानी कि इनप्रॉपर पीपीज़ है, तो उस कंडीशंस में भी आपको उस लोड को नहीं उठाना है। फिर उसके बाद है कि जो भी काम आप करने वाले हो manual handling का, तो वो जो काम है उसमें अगर पीयर प्रेशर है तो उस पीयर प्रेशर से भी आपको वो काम नहीं करना है। अब पीयर प्रेशर यानी कि कोई दूसरा पर्सन अगर इसको उठा सकता है तो मैं भी उठा सकता हूँ, तो ये उसका पीयर प्रेशर हो गया।
फिर उसके बाद है कि जो भी लोड आप उठा रहे हो और उस लोड को उठाने के लिए अगर आप बैग का इस्तेमाल करते हो तो उस दौरान आपको उस लोड को नहीं उठाना है। फिर उसके बाद है कि आपकी बॉडी की जो पोजीशंस है वो अगर ऑकवर्ड है तो उस कंडीशंस में भी आपको वो काम नहीं करना है। फिर उसके बाद है कि जो भी लोड को आपको हैंडलिंग करना है तो उसके लिए अगर आपको ट्रैवल करना है लॉन्ग वर्टिकल डिस्टेंस तो उस कंडीशंस में भी आपको काम नहीं करना है। फिर उसके बाद है कि जो भी लोड को आपको ट्रांसपोर्ट करना है तो वो जो लोड है उसमें अगर मान लो लिक्विड है और वो जो है वो अनक्लोज है तो उस कंडीशंस में भी आपको काम नहीं करना है। और फिर उसके बाद में है कि जो भी manual handling आप कर रहे हो उसके दौरान अगर आपके पास प्रॉपर पीपीज नहीं है तब भी आपको उस कंडीशंस में उस लोड को manual handling नहीं करना है। फिर उसके बाद है कि डार्क कंडीशंस है और उस डार्क कंडीशंस में अगर आपको काम करना है तो वो काम आपको नहीं करना है। चलिए अब जानते हैं कि किस कंडीशंस में आपको manual handling करनी चाहिए। तो सबसे पहला पॉइंट है कि आपको manual handling जो है वो टालना है। तो जहाँ तक हो सके तो आपको मैकेनिकल जो भी इक्विपमेंट्स है, मैकेनिकल जो भी एड्स है, उसका ही इस्तेमाल करना है मटेरियल को एक जगह से दूसरी जगह ले जाने के लिए, ट्रांसपोर्टेशन के लिए। फिर नेक्स्ट पॉइंट है कि जब भी किसी लोड को आप manual handling कर रहे हो तो उस काम के दौरान आपको सफिशिएंट ब्रेक लेना है ताकि आप अपने बॉडी को रिससिटेट कर सको। फिर नेक्स्ट पॉइंट है कि जो भी लोड को आप उठा रहे हो उसके लिए आपको आपके जो थाई के जो मसल्स है उसका इस्तेमाल करना है उस लोड को लिफ्ट करने में, मूव करने में। फिर उसके बाद है कि प्रॉपर पीपी जो है वो आपके पास होना चाहिए जब भी आप manual handling करते हो। फिर उसके बाद है कि जो भी प्रैक्टिस टीम है उसको ही आपको उस लोड को लिफ्ट करने के लिए इंगेज करना है ताकि उसकी वजह से होने वाले जो भी इफेक्ट्स है उसको रिड्यूस किया जा सके। फिर उसके बाद है कि हो सके तो जितना लोड है उसको आपको रिड्यूस करना है। और फिर लास्ट में है कि आपका जो बॉडी पोस्चर है वो अगर पुअर है, यानी कि वो सही तरीके से नहीं है और वो अंडर लोड अगर आ रहा है तो उसको आपको अवॉइड करना है। तो ये सारी चीज़ें जो है वो आपको ध्यान में रखना है जब भी आप manual handling करते हो। तो दोस्तों आशा करता हूँ कि आपको इस वीडियो के माध्यम से पता चल गया होगा कि जब भी आपको टीबीटी कंडक्ट करना है जिसका टॉपिक manual handling है तो आपको उस दौरान क्या बातें करनी है और उसके लिए आपको क्या पॉइंट्स डिस्कस करने हैं। तो आज के लिए इतना ही, मिलता है नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ में। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।